हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बताएंगे Sardiyo me हाथ और pero ki ungliyon पर sujan aana। चलिए जानते हैं इसका कारण, लक्षण, उपचार और बचाव सहित पूरी जानकारी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पर विस्तार से। दरअसल क्या होता है कि सर्दी बढ़ने के साथ कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी पैदा हो जाती हैं। खांसी जुकाम बढ़ने के साथ साथ अधिक ठंड का प्रकोप बढ़ने पर हाथ और pero ki ungliyon me sujan, redness इत्यादि समस्या देखने को मिलती हैं, जिससे सूजी हुई उंगलियों में तेज़ खुजली, दर्द और जलन बढ़ जाती है। आमतौर पर यह समस्या लोगों की अपेक्षा महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है। यह परेशानी महिलाओं में ज़्यादा होती है। इसका कारण यह होता है, अधिक सर्दी बढ़ने पर तापमान गिर जाता है, जिससे शरीर में नसें सिकुड़ने लगती हैं। इसके परिणाम स्वरूप खून का प्रवाह धीमी हो जाता है और इसका जो है सीधा असर ब्लड सर्कुलेशन पर पड़ता है, जिससे हाथ पैर की उंगलियों में खून के थक्के जमने लगते हैं। सूजन के साथ में त्वचा का लाल होना, दर्द, जलन जैसी समस्या देखने को मिलती है, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर सिम्टम्स की। इस तरह की समस्या होने पर हमें क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं। हाथ और pero ki ungliyon me sujan aana, सूजन के साथ में दर्द, खुजली और जलन जैसी समस्या होना, त्वचा का लाल होना और कठोर होना इत्यादि लक्षण दिखाई देते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर ट्रीटमेंट की। इस तरह की समस्या होने पर डॉक्टर द्वारा यहाँ पर कुछ मेडिसिन सजेस्ट की जाती हैं, जिनमें इन्फ्लामेटरी ड्रग्स, एनाल्जेसिक ड्रग्स और एंटी एलर्जिक ड्रग्स शामिल हैं, जैसे tablet Zerodol SP, tablet Avil twenty five M G, tablet Wysolone ten M G doctor द्वारा यहाँ पर प्रिस्क्राइब की जाती है। यदि सूजन के साथ में जख्म की भी प्रॉब्लम है तो आप टैबलेट मोक्सकाइंड सी वी तीन सौ पचहत्तर एम जी सुबह शाम ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ घरेलू उपचार भी फ़ायदेमंद है, जिनको आप घर पर भी कर सकते हैं, जैसे सरसों तेल या तिलों का तेल गुनगुना करके उसमें कपूर मिक्स करके जो है पैरों पर अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी लाभ देखने को मिलेगा। इसके अलावा हल्के गुनगुने पानी में सेंधा नमक डालकर जो है आप पैरों को पानी में रखकर पैरों की सिकाई कर सकते हैं। दूध में हल्दी डालकर पी सकते हैं और पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर बचाव की। इस तरह की समस्या होने पर आपको क्या बचाव रखने चाहिए। हाथ पैरों को सर्दी से बचाएं, ठंडे पानी से स्नान ना करें, सूजन वाले स्थान को गर्म कपड़े से कवर रखें, हीटर या आग से जो है sujan वाले स्थान को ना सेकें और जो है इसके अलावा ठंडे स्थान पर ना जाएं, ठंडी चीज़ों का सेवन ना करें। I hope आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ गया होगा। इस तरह के महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में कृपया मैसेज करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।